Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जो कि ना सिर्फ बात करेंगी हमारे प्यारा देश भारत के बारे में, बल्कि जिहादियों, शांति दूतों और खासकर पाकिस्तान के दोगलेपन की भी बात करेंगी। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए एंटरटेनिंग, मजेदार और लेटेस्ट वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
पहले तो अ, Hari Mohan जी बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे बुलाया और मैं हर, हरगिज़ कोई बहुत बड़ी सेलिब्रिटी नहीं हूँ। आपकी बहुत मेहरबानी कि आप इतना इज्जत देते हैं और इतनी रिस्पेक्ट देते हैं, तो बहुत अ, शुक्रिया। बाकी बा- सऊदी अरब की पहले अगर हम बात करें तो सऊदी अरब जो है वो अ, पहले से ही एक कंट्री थी, पाकिस्तान की तरह इस्लाम के नाम पे बनी हुई, बना हुआ मुल्क नहीं है। वो लोग काफी पावरफुल हैं, वो अपनी मर्जी से चल सकते हैं। वो बहुत, मैं कहूँगी, अपना दिमाग भी उनका इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्हें मालूम है कि ऑयल हमारे पास खत्म हो रहा है और जिस वक्त ऑयल खत्म हो जाएगा उसके बाद आगे के जिंदगी कैसे गुजरेगी, उसके लिए उन लोगों ने कई चेंजेस किए हैं। वो चाह रहे टूरिस्ट भी आए, इसी वजह से उन्होंने कई तरह की अपने जो चेंजेस लाए उसमें वो जो एक अबाया सा पहना करती थी औरतें वो भी बंद हो गया है। उनको औरतें ड्राइव कर सकती हैं, पहले फीमेल्स ड्राइव नहीं कर सकती थी, वो भी कर सकती हैं, अकेली हज उम्रे पे भी जा सकती हैं। और जो मोहम्मद बिन सलमान ने ये भी कहा था कि मैं पांच साल में यूरोप बना दूंगा सऊदी अरब को, और वो इस तरह के चेंजेस ला रहे हैं और बिल्कुल सख्ती के साथ ला रहे हैं। और I wish के उनको कोई रोक ना पाए और जो उन्होंने कहा है वो बिल्कुल वो करके दिखाएं। पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं, पाकिस्तान जो है वो एक रिलीजन के नाम पे बनी हुई कंट्री है, जिसे कहते हैं कि इस्लाम के नाम पे बना और उसके बाद हम इस्लाम को ही इस्तेमाल करते चले गए पाकिस्तान को चलाने के लिए। यहाँ पे जितना ज्यादा रिलीजन को मिसयूज किया जाता है उतना शायद ही कहीं पे किया जाता होगा। उसके बारे में आप ना कोई सवाल कर सकते हैं ना कुछ, बल्कि कहीं पे मैंने पढ़ा था, किसी ने मजाक में ही लिखा था कि किसी सऊदी ने पाकिस्तानी से कहा कि कलमा तो हमने भी पढ़ा है लेकिन तुम्हारी तरह बावले हम नहीं हो गए। तो वो वाली बात है कि यहाँ पे जिस तरीके से रिलीजन का मिसयूज किया जाता है, बहुत जि, जितनी सोसाइटी को आप दबाते हैं ना, जितना ज्यादा कंजर्वेटिव सोसाइटी बनाने की आप कोशिश करते हैं, उतना ज्यादा लोग उल्टे काम करते हैं। ये भी एक फैक्ट है। पाकिस्तान में ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं परमिशन या नहीं होता, अगर अगर किसी चीज की परमिशन नहीं है तो नहीं होता। जितनी शराब यहाँ पी जाती है पार्टीज में, शायद ऐसी कंट्रीज में नहीं पी जाती होगी जिनके यहाँ इजाजत है। हमारे यहाँ लोग, अगर आप नेशनल डेज पे चले जाएं जो डिफरेंट कंट्रीज के होते हैं तो आपको इस्लामिक कंट्रीज के जो नेशनल डेज होते हैं वहां पे आपको बहुत कम लोग दिखाई देंगे, और जो बाकी कंट्रीज के हैं वहाँ बहुत ज्यादा पाकिस्तानी जाते हैं क्योंकि वहां पे उनको शराब मिलती है, अल्कोहल मिल जाती है, फ्री की पीकर आते हैं। मैंने एक बार, मुझे याद है कोई चार पांच साल पहले फेसबुक पे लिख कर भी लगाया था, क्योंकि बहुत से एम्बेसडर्स हैं जो मेरे साथ फेसबुक पर है। तो होता ये था कि जब इवेंट होता है, कोई नेशनल डे होता है, तो वहां पर जाते हैं तो फिर लोग एक दूसरे से थोड़ी बातचीत करते हैं, फिर जो एम्बेसडर होता है उसकी एक स्पीच होती है जिसमें वो जो भी उसने बात करनी है वो करता है, उसके बाद जो है वो डिनर होता है और बस फिर कहानी खत्म, पार्टी खत्म हो जाती है। उससे पहले क्या होता था कि ये लोग ड्रिंक खोल देते थे कि जो कोई आ रहा है वो ड्रिंक ले और बस ड्रिंक पीते पीते वो बातचीत कर रहे हैं आपस में, या फिर जो एम्बेसडर की जो स्पीच होती है या जो चीफ गेस्ट होता है उस, उसकी जो तकरीर होती है वो सुन रहे हैं। लेकिन हमारे लोग इतना शोर करते थे क्योंकि पीने के बाद जब इतना ज्यादा ही पीते हैं उनको होश ही नहीं होता। वो बेचारा एम्बेसडर चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि भाई मेरी बात सुन लो, मेरी तकरीर सुन लो, तो कोई सुनने को तैयार ही नहीं होता था। तो मैंने वहां फेसबुक पे लिख के लगा दिया था कि जी जब तक आपकी स्पीच कंप्लीट ना हो जाए, चीफ गेस्ट बात ना कर ले, आप अल्कोहल मत खोला करें, क्योंकि हमारे लोग पी पी के बिल्कुल जिसे कहते हैं अपना बुरा हाल कर लेते हैं। तो उस पर बहुत से पाकिस्तानी खैर नाराज भी हो गए थे, लेकिन वाकई में अब उन्होंने ये किया है कि जब तक एम्बेसडर्स बात नहीं कर लेते अब जो है वो ड्रिंक नहीं खोली जाती पाकिस्तान में, वरना ये हाल है। अगर आप इतना ज्यादा सोसाइटी को कंजर्वेटिव बनाएंगे तो फिर यही होगा, वो ऐसा लगता है जैसे पता नहीं पहली बार पी रहे हैं या शायद आखिरी बार पी रहे हैं। पाकिस्तान में जो है वो दो तरह के लोग रहते हैं, तो बहुत ज्यादा रिलीजियस रहते हैं, बहुत एक्सट्रीम पे, और दूसरी तरफ जो दूसरे हैं वो भी बिल्कुल एक्सट्रीम पर है। लेकिन ये जो होती है ना बैलेंस किस्म की सोच, वो लोग बहुत कम रह गए हैं। और ऐसा नहीं है कि जो रिलीजियस हैं या कोई मौली मौलवी मौलाना है आपके ख्याल से वो ड्रिंक नहीं करते या वो कुछ और नहीं करते, वो उससे भी ज्यादा करते हैं जो एक ऐसी क्लास करती है जिसको परमिशन है या जो एक मॉडर्न क्लास कहलाती है, उससे ज्यादा केसेस जो हैं वो आपको इन मुल्ला माफिया में मिलेगी, जो जिसको मैं मुल्ला माफिया ही कहती हूँ। अब ये मौलाना तारिक जमील हो गए या दूसरे जितने मौलाना हैं, सबके बिजनेसेस हैं, कोई बुटीक है, किसी का कुछ है, बड़ी बड़ी गाड़ियां इनको गिफ्ट हो जाती हैं और इस किस्म की चीजें लोग इन्हें खुद दे देते हैं ये सोच कर के भाई ये तो बहुत बड़े मौलाना हैं और क्या है। उसके बाद ये उसका मिसयूज शुरू करते हैं, ये लोगों को गलत बातें सिखाते हैं, ये भी बताते हैं कि भाई यहाँ पे तो आप जो है ना बस वहां पे जन्नत में आपको ये मिलेगा, वो वो चीजें जो जिसने अभी किसी ने आके बताया नहीं है। ये लोगों की यहाँ पे जो एक जिंदा रहने की एक ख्वाहिश होती है या रहना चाहिए लोगों को ना, वो खत्म कर देते हैं। ये लोगों को बस ये बताते हैं बस इनके काम करो, अगर ऐसे ही है तो फिर अपनी गाड़ियां छोड़ दें, ये भी एक सादा जिंदगी गुजारें, जैसे अब्दुल सत्तार ईदी की थी। मेरे लिए तो वो बहुत आइडियल है, जो अब्दुल सत्तार ईदी साहब थे उनको तो इंडिया में भी बहुत माना जाता है। लेकिन पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि हम दोगले लोग हैं, हम हमारी हर किसी की डबल पर्सनैलिटी है।
हम मुंह पे कुछ और बात करते हैं, कैमरा के आगे कुछ और बोलते हैं, पीछे कोई और बात करते हैं, और इसी वजह से पाकिस्तान का ये हाल है। और जो लोग यहाँ पे एमबीएस की बात करते हैं उनमें से बहुत सारे मौलाना, बल्कि आपके यहाँ के भी जो एक दो मेरे पास आए और हमारे यहाँ के भी, वो कहते हैं जी वो तो यहूदियों का एजेंट है, वो तो गलत कर रहा है और उसको तो ऐसे करना नहीं चाहिए। और आपकी जब यूनियन मिनिस्टर गई थी तो उसके ऊपर भी ज़ैद हामिद साहब और कई लोगों ने वीडियो बना दी थी कि जी ये होते कौन है कि उन्होंने आने दिया। तो ये इस किस्म की नफरत जो है वो या जहर जो है जहनों में वो भी इन्होंने भर रखा है स्टूडेंट्स के। और यही वजह है कि आपको यहाँ पे बहुत कम ऐसे लोग मिलेंगे जो ये कहें कि नहीं पाकिस्तान को इन चीजों में से निकलना चाहिए। अब जब सऊदी अरब आगे बढ़ गया है, कहीं ना कहीं से इन पे प्रेशर तो आएगा सऊदी अरब के बाद। अब यहाँ पे चाहते हैं टूरिस्ट आए, हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि जैसे भारत में टूरिस्ट आते हैं, बहुत आते हैं, हमारे यहाँ भी आए, लेकिन क्या हम ऑफर कर रहे हैं टूरिस्ट को? कुछ भी नहीं। ना हम उसको कोई वो ड्रिंक पी सकता है, ना कोई तरह के उनको खाने मिल सकते हैं, ना कोई हमने रोड बनाई है, ना हमने कोई सिक्योरिटी सिक्योरिटी रखी है, कोई चीज हम प्रोवाइड नहीं कर रहे। अभी भी मैंने वीडियो में भी बात की थी कि आपके यहाँ जो बिल गेट्स आए हैं और वो बाहर खड़े होकर चाय पी रहे हैं पाकिस्तान में, तो पॉसिबल ही नहीं है कि वो इस तरह से इतने बेफिक्री के साथ खड़े होकर चाय पी सके। तो हमने पाकिस्तान को एक ऐसी जगह बना दिया है जहां कोई आना पसंद नहीं करता, और उसमें हम मुसलसल अपने आप को जो है ना इस्लाम का ठेकेदार बताते रहते हैं।
अब आरजू जी, मेरा जो क्वेश्चन है ना वो एक थोड़ा सा हटके अलग है, ये इस तरीके से है कि देखिए अभी आपने कहा कि शराब के बारे में आपने एक मेंशन किया, शराब हराम है, मैं मानता हूं।
हम्म।
बैंकिंग में जो ब्याज है वो भी हराम है, और जहां तक मैं जानता हूं पाकिस्तान में ब्याज के ऊपर भी खूब काम होता है, बस नाम पता नहीं क्या चेंज वेंज कर देते हैं कुछ। ये दो चीजें प्रोहिबिटेड हैं। हाँ, और तो इस चीज में मैं अच्छा एक क्वेश्चन तो ये भी था, शराब अगर देखिए इस्लामिक कंट्री में शराब बैन है तो मिलती कहां से है? हमारे यहाँ तो ओपन ठेके दिए जाते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता है कि ये पर्टिकुलर पर्सन से दुकान के ऊपर शराब बेचेगा and he is allowed to do so. Pakistan में इस तरीके के शराब की लिकर शॉप्स होती हैं क्या?
नहीं, नहीं होती, लेकिन मिल जाती है।
तो
और वो नॉन मुस्लिम्स जो है ना उनके नाम पे लाइसेंस बन जाता है। कोई भी अगर नॉन मुस्लिम है तो उसके नाम पे लाइसेंस बन जाएगा और उसके बाद उसके नाम से लोग ले लेते हैं। और वैसे भी जिनके पास पैसा है पाकिस्तान में, अगर आपके पास पैसा है तो आपको कुछ भी मिल जाएगा। आपको ड्रग्स से लेके हथियार से लेके अल्कोहल तक हर चीज मिल जाएगी। आप सिर्फ नाम लीजिए।
वैसे मैंने बड़ा अजीब सा क्वेश्चन पूछा है ये, लेकिन क्योंकि अब वो लाइसेंस मिल जाते तो लाइसेंस वाली शराब भी तो कहीं बिकती ही होगी।
वो छुप-छुपा के बिकती है ना, वो लोगों के पास होती है, आपको इम्पोर्टेड चाहिए इम्पोर्टेड मिल जाएगी, आपको लोकल चाहिए लोकल मिल जाएगी, आपको हर तरह की मिल जाएगी। उनके अलग ही लोग होते हैं, उनके नंबर्स होते हैं सबके पास और वो मतलब जो लोग पिया करते हैं या मंगाया करते हैं, उनसे नंबर मिल जाते हैं बहुत आसानी से, वो घर पे ड्रॉप करके चले जाते हैं, उनके जाना भी नहीं पड़ता, वो पता ही नहीं वो कहाँ रहते हैं, किधर से आते हैं, लेकिन वो घर पे छोड़ जाते हैं। जो सी बोतल बोले वो पिक्चर भेज दें उनको खींच के उससे इंटरनेट से और वो बता देंगे आपको कि ये इतनी प्राइस है इसकी, वो कहेंगे अच्छा जी दे जाइए। तो यहाँ पर तो ये सब कुछ चल रहा है, तो भाई फिर उसको लीगल क्यों नहीं कर देते? एक हमारे बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं पीजे मीर, वो कहते हैं भाई इसको लीगल कर दो, कम से कम टैक्सी आपको मिल जाएगा, क्योंकि पी तो सभी रहे हैं, ले तो सभी रहे हैं, तो फिर इसको वही ना, मिलियंस ऑफ डॉलर्स का टैक्स मिलेगा।
बिलियंस ऑफ डॉलर का टैक्स होता है।
वो यही पीजे मीर साहब ने कहा कि टैक्स मिल जाएगा, आखिर आप इसको क्यों मतलब इस तरह से आपने बैन कर रखा है, जबकि रुक तो कोई भी नहीं रहा सिवाय उन लोगों के बेचारों के जो बहुत ही छोटे टाउन में या विलेजेस में रहते हैं, वो अपनी कच्ची शराब पी पी के उनकी तो खबरें आती रहती हैं कि उनकी डेथ हो गई, ये हो गया, क्योंकि उनको बनाना नहीं आता या क्या होता है, वो कच्ची शराब कहलाती है वो, तो उससे हो रहा है। लेकिन बाकी तो मतलब लोगों की यहाँ भरी पड़ी है, कोई ऐसा नहीं है, तो फिर जाहिर टैक्स लगाना चाहिए इनको।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हरिमोहन जी और Arzoo kazmi जी का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इसमें आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे Arzoo kazmi जी ने आपने देखा कैसे पाकिस्तान की दोगलेपन की पोल खोली और खासकर ये जो मुल्ला मौलवी गैंग है जो आम आदमी को बहका के उनको गलत रास्ते पे लेके जाता है और खुद लग्जरियस और ऐशो आराम की जिंदगी जीते हैं, उसके बारे में भी आपको Arzoo kazmi ने बताया। और जैसे कि Arzoo kazmi जी ने बात की बिल गेट्स के बारे में, जो आजकल हमारे प्यारे देश भारत में है, जब से उन्होंने डॉली चाय वाले के पास चाय पी है तब से डॉली चाय वाला भी वायरल हो गया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।